Unit-4 हम स्टार्ट करा रहे हैं work, power and energy. जो work है क्या होता है, when a force applied on a body and body move some distance then work is said to be done. जैसे देखो ये बॉडी है, इस पर हमने एफ फोर्स इस डायरेक्शन में लगाया तो ये बॉडी कुछ डिस्टेंस मूव कर जाएगी एस, ठीक है। तो work डन क्या होता है, फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा, ठीक है, या फोर्स इंटू सीधा डिस्प्लेसमेंट लिखेंगे, वो टॉर्क के लिए होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा। तो यहाँ से देखो फोर्स हमने लगाया इस इधर, तो फोर्स के कॉस के कंपोनेंट की वजह से बॉडी इधर मूव करेगी, तो क्या हो जाएगा, F cos theta into displacement हो जाएगा एस। तो डब्ल्यू इक्वल टू क्या हो जाएगा, एफ कॉस थीटा की वजह से इसने मूव किया तो F cos theta into S हो जाएगा, और डब्ल्यू इक्वल टू हो जाएगा एफ एस कॉस थीटा, ठीक है। कॉस थीटा को हटाने के लिए हम डॉट प्रोडक्ट लगा सकते हैं, तो इसको हमने डॉट प्रोडक्ट लगा दिया एफ डॉट एस, ठीक है। डॉट प्रोडक्ट क्वेश्चन आप कर चुके हो, इसे छोटा सा क्वेश्चन मैं यहाँ पर ले लेता हूँ। अगर हमें फोर्स दे रखा है मान लो two I cap plus three J cap, और कहते हैं कि वो कुछ डिस्टेंस मूव कर गया एस, वो मूव कर गया थ्री आई माइनस का फोर जे, तो अब work डन क्या हो जाएगा इस वाले फॉर्मूले से, W equals to F dot S है, तो लिखेंगे two I plus three J and dot product three I minus के फोर जे। तो डॉट प्रोडक्ट आपको करना आता है, टू का आई वाले का आई के साथ करेंगे multiply six, I dot I one हो जाएगा, थ्री का फोर वाले के साथ करेंगे तो माइनस के ट्वेल्व, ठीक है, माइनस के ट्वेल्व हो जाएगा, जे डॉट जे क्या हो जाएगा वन, तो ये ट्वेल्व माइनस के ट्वेल्व जूल, सिक्स माइनस के ट्वेल्व जूल, और यहाँ से जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो माइनस के सिक्स जूल हमारे पास work डन निकल कर आ जाएगा। क्लियर है बच्चों, यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई होगी I think. अब हम चलते हैं आगे की तरफ, नाउ नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। ये हमने डॉट प्रोडक्ट किया, अब हम बात करते हैं इसके नेक्स्ट पोर्शन की। कैसी क्वांटिटी है ये, स्केलर क्वांटिटी है या वेक्टर क्वांटिटी है, आपको भी पता चल गया होगा। मैंने इसका डॉट प्रोडक्ट किया है तो कैसी क्वांटिटी है ये, स्केलर क्वांटिटी, सीधी सी बात। तो लिखेंगे work is a scalar quantity, work scalar quantity है। एसआई यूनिट की बात करें इसकी, तो इसकी जो एसआई यूनिट होती है वो होती है बच्चों जूल।
और जूल किसके इक्वल टू हो जाएगा, यहाँ से निकालेंगे तो फोर्स का देखो न्यूटन हो जाएगा एंड डिस्टेंस का क्या हो जाएगा मीटर। तो इन दोनों में कह सकते हैं कि वन जूल इक्वल्स टू हो जाएगा वन न्यूटन मीटर के। तो ये इसकी एसआई यूनिट हमारे पास हो जाएगी। अगर मैं इसकी सीजीएस यूनिट की बात करता हूँ तो इसकी जो सीजीएस यूनिट होगी, सीजीएस यूनिट वो इज इक्वल टू हो जाएगी इसकी अर्ग, और यहाँ से जो अर्ग है वो इक्वल टू हो जाएगा सीजीएस यूनिट में जो न्यूटन है ना, फोर्स की यूनिट वो डाइन होती है और मीटर की सेंटीमीटर होती है। तो हम लिख सकते हैं कि जो वन अर्ग है वो इक्वल टू हो गया one dyne centimetre. Dimensional formula भी इसका हम फाइंड आउट कर सकते हैं। तो देखो इसका अगर हम डायमेंशनल फॉर्मूला निकालते हैं तो डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होगा, फोर्स का डायमेंशनल फॉर्मूला आपको पता है कितना होता है, एम एल टी माइनस के टू, और डिस्टेंस का डायमेंशनल फॉर्मूला आपको पता है एल होता है। तो यहाँ से work डन का डायमेंशनल फॉर्मूला हो जाएगा M L two T minus के टू। ये work डन का डायमेंशनल फॉर्मूला हमारे पास निकल कर आ जाएगा। अच्छा, ये जो मैंने आपको बताई, ये इसकी एसआई यूनिट बताई, इसकी ग्रेविटेशनल यूनिट भी होती हैं। कुछ यूनिट्स आपको ग्रेविटेशनल फॉर्म में मिलेंगी, तो मैं ग्रेविटेशनल यूनिट्स की भी साथ-साथ बात कर लेता हूँ। ग्रेविटेशनल यूनिट ऑफ work, तो इसकी जो ग्रेविटेशनल यूनिट होती है वो होती है, एक होती है वन किलोग्राम मीटर। क्या होती है? वन किलोग्राम मीटर, और one kilogram metre is equal to होती है नाइन पॉइंट एट जूल के इक्वल। अगर मैं इसको अपनी कन्वेंशनल यूनिट जो इसके ऊपर हमने बताई, इनको कन्वेंशनल यूनिट कहते हैं, ठीक है, ये वाली, तो उसमें कन्वर्ट कर दूँ नाइन पॉइंट एट जूल के इक्वल होगा। और अगर आपको ऐसा लिखा मिले कि वन ग्राम सेंटीमीटर, तो वो इक्वल टू हो जाता है नाइन एट जीरो अर्ग के इक्वल, ठीक है। One gram centimetre equal to हो जाता है नाइन एट जीरो अर्ग के इक्वल। और यहाँ से अगर रिलेशन निकालते हैं इन दोनों में, तो इनका जो रिलेशन आता है one kilogram metre equal to होता है ten to power five gram centimetre के इक्वल। तो इन दोनों को जो हम सॉल्व करते हैं तो ये रिलेशन निकल कर आ जाता है।
ओके, नाउ अब हम आगे बढ़ते हैं नेचर ऑफ work done की ओर, कि work डन का जो नेचर होता है वो कैसा होता है। I think यहां तक सबको क्लियर हो गया होगा। Nature of work done, work done का जो नेचर होता है वो तीनों टाइप का होता है, पॉजिटिव भी होता है, नेगेटिव भी होता है और जीरो भी होता है। तो इसमें सबसे पहले हम पढ़ेंगे first point, positivework. Positivework, work positive कब होगा, ठीक है, positivework कब होगा। देखो ये फॉर्मूला हमने निकाला हुआ है, W is equals to F S cos theta. तो ये पॉजिटिव कब होगा, है ना, positivework कब पॉजिटिव होगा, तो हम लिखेंगे W is positive when, जब कॉस थीटा पॉजिटिव होगा। और कॉस थीटा कौन से क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होता है, अगर मैं जीरो से वन एट्टी की बात करूं तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होता है। तो व्हेन जो थीटा है वो लेस देन नाइन्टी डिग्री हो जाए, यानी एक्यूट एंगल अगर हो जाता है, एक्यूट एंगल अगर हो जाता है तो तब हम बोलेंगे कि work कैसा होगा, पॉजिटिव होगा। ठीक है, work कैसा होगा, पॉजिटिव होगा। अब हम इसके कुछ एग्जाम्पल्स के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल इसका देखेंगे हम, एग्जाम्पल वन। ठीक है, तो फर्स्ट एग्जाम्पल का कहता है कि when a body is in free fall, when a body is in free fall, अगर एक बॉडी फ्री फॉल में होगी, देखो ये बॉडी है, अगर इसको मैंने फ्रीली छोड़ दिया तो बॉडी ऐसे नीचे की तरफ आएगी, तो नीचे की तरफ कौन सा फोर्स लगेगा, एमजी फोर्स लगेगा, और जो डिस्टेंस चल रहा है वो भी नीचे की तरफ ही चल रहा है। तो अगर मैं इस फॉर्मूले की बात करता हूं W is equals to F S cos theta, देखो डिस्टेंस भी इधर है, फोर्स भी इधर है, तो कितना एंगल बनेगा, जीरो डिग्री का एंगल बनेगा। तो W क्या हो जाएगा, एफ एस। तो कैसा आया, पॉजिटिव आया। That is जब एक बॉडी फ्री फॉल में होगी तो जो work है वो कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल हम लिख सकते हैं इसका, second example, when a lawn roller, lawn roller आप सबने देखा होगा, when a lawn roller pulled by applying force Pulled by applying force, then जो थीटा होता है वो 90 डिग्री होता है, लेस देन 90 डिग्री होता है। और लेस देन 90 डिग्री होगा तो कॉस कैसा होगा, पॉजिटिव होगा। सो कॉस अगर पॉजिटिव होगा देखो यहाँ से, तो work डन भी कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। तो लॉन रोलर क्या होता है, आपने देखा होगा घास काटने वाली एक मशीन होती है, इस टाइप से उसका स्ट्रक्चर होता है। तो उसका मैं, अ, एक लिमिटेड पोर्शन बना रहा हूँ, ऐसे ये व्हील हो गया उसका साइड वाला पोर्शन और ये हो गया। अगर इसको मैं पुल्ड करता हूँ, ठीक है, पुल्ड करता हूँ तो ये मेरे पास हॉरिजॉन्टल लाइन हो गई। तो फोर्स किधर होगा बच्चों, इस डायरेक्शन में फोर्स लगे। अगर इसको मैं पुल्ड करता हूँ तो कितना एंगल बना रहा है ये, थीटा, और ये क्या है, लेस देन 90 डिग्री है, क्योंकि वो डिस्टेंस कहाँ चल रहा है, इधर चल रहा है, डिस्टेंस इधर चल रहा है, फोर्स इधर लग रहा है। तो एफ और एस के बीच में थीटा कितना, लेस देन 90 डिग्री है। जब ये लेस देन 90 डिग्री होगा, ठीक है, अगर हम इसको ऐसे पुल्ड करते हैं नीचे की तरफ इसको पकड़ के, तो लेस देन 9 डिग्री होगा तो work डन कैसा होगा, पॉजिटिव होगा, क्योंकि थीटा लेस देन 9 डिग्री तो कॉस थीटा की वैल्यू कहाँ पे लाई करेगी, फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई करेगी, तो क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। तो कुछ एग्जाम्पल्स हो जाएँगे हमारे पास किसके, work डन का पॉजिटिव होगा। तो हमने positivework डन देखा। अब हम बात करते हैं negative work डन की। Negative work, negative work, तो negative work अगर मैं देखता हूं तो work नेगेटिव कब होगा, work will be negative when, इस रिलेशन से हम देख सकते हैं कि W is equals to F S cos theta होता है। कब होगा, when cos theta is negative, जब cos theta हमारा नेगेटिव हो जाए। और cos theta हमारा नेगेटिव कब होगा, कौन से क्वाड्रेंट में होगा बच्चों, सेकंड क्वाड्रेंट में होगा, क्योंकि दो ही क्वाड्रेंट की मोशन में बात होती है, एक फर्स्ट क्वाड्रेंट और एक सेकंड क्वाड्रेंट। तो कौन से क्वाड्रेंट में होगा, सेकंड में, यानी थीटा, that is जो थीटा होगा वो ग्रेटर देन 90 डिग्री होगा। अगर 90 से बड़ा है तो कॉस थीटा नेगेटिव होगा, कॉस थीटा नेगेटिव होगा तो work डन भी कैसा हो जाएगा बच्चों, नेगेटिव हो जाएगा। सो work कैसा हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। ठीक है, ओके। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि W equals to negative आ गया। इसके कुछ एग्जाम्पल्स की हम बात कर लेते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल ले लेते हैं इसका। Work done by frictional force negative होता है। Work done by frictional force is negative. Frictional force की वजह से जो work डन होगा वो कैसा होगा, नेगेटिव होगा। आपको पता ही है कि अगर एक सरफेस है और इस सरफेस पर ये बॉडी है, ये बॉडी इधर अगर मूव करती है, ठीक है, we velocity से इधर जा रही है, तो फ्रिक्शनल फोर्स ऑलवेज इसके अपोजिट डायरेक्शन में लगेगा एफ। और क्योंकि ये डिस्टेंस इधर की तरफ चल रहा है यहाँ से यहाँ तक, तो डिस्टेंस देखो इसका इधर है, है ना, डिस्टेंस इसका इधर है और फ्रिक्शनल फोर्स इस डायरेक्शन में लग रहा है। तो अगर इसका मैं work डन निकालूं तो frictional force into S into cos 180 degree हो जाएगा। दोनों के बीच में जो एंगल है वो कितना हो जाएगा, 180 डिग्री हो जाएगा। और कॉस 180 पे कैसा होता है, माइनस का, तो work डन कैसा हो जाएगा, माइनस के एफ एस आ जाएगा। ठीक है, ये इसका एग्जाम्पल नंबर 1 हो गया। एग्जाम्पल नंबर 2 भी मैं इसका ले सकता हूँ। ठीक है, एग्जाम्पल नंबर 2, अगर देखो एक बॉडी है, अभी तुमने फ्री फॉल की बॉडी की, आ, फ्री फॉल की बॉडी की बात की थी हमने लास्ट टर्म पे। अब मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ कि अगर मैं बॉडी को ऊपर की तरफ फेंक देता हूँ, ठीक है, तो when a body thrown upward then, then work done by, work done by gravity is negative. ठीक है, ग्रेविटी की वजह से negative work डन होगा। कैसे होगा वो हम चेक कर सकते हैं। देखो अगर एक बॉडी को मैंने ऐसे ऊपर की तरफ फेंका तो बॉडी तो ऊपर की तरफ गई, लेकिन फोर्स कहाँ लग रहा है, नीचे की तरफ लग रहा है, F equal to M G. और डिस्टेंस कहाँ चल रहा है, ये ऊपर की तरफ डिस्टेंस चल रहा है। दोनों के बीच में कितना एंगल हो जाएगा, 180 का हो जाएगा। तो एफ एस कॉस 180 डिग्री, और कॉस 180 पे कैसा होगा, माइनस का होगा, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस के एफ इंटू एस। तो देखो यहाँ से भी क्या हो गया, work डन हमारे पास नेगेटिव हो गया। तो इसका थर्ड पार्ट पॉजिटिव नेगेटिव हमने पढ़ लिया है, फर्स्ट एंड सेकंड। अब हम बात करते हैं zero work. तो work डन जीरो कब होगा, इस फॉर्मूले से हम देख सकते हैं W will be zero, W will be zero, W कब जीरो होगा, तो हम देख सकते हैं from Relation, work done का रिलेशन हमने देखा, W is equals to F S cos theta. अब work डन कब जीरो होगा? जब कॉस थीटा जीरो हो जाए, when cos theta is equal to zero. और कॉस थीटा जीरो कब होगा? जब थीटा 90 डिग्री का हो। एक कंडीशन तो ये कि तब हमारे पास क्या हो सकता है, जीरो हो सकता है, है ना, जब थीटा क्या हो, 90 डिग्री का हो जाए यहाँ से। और दूसरी कंडीशन, ये फर्स्ट कंडीशन मान लेते हैं कि अगर थीटा 90 होगा तो work जीरो होगा। सेकंड कि फोर्स ही अप्लाई ना किया हो तो भी वह क्या होगा, जीरो हो जाएगा। एंड थर्ड कंडीशन की फोर्स तो अप्लाई किया हो लेकिन बॉडी मूव ही नहीं कर रही हो तो भी work डन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो इन तीनों केसेस में जो work डन है वो हमारा जीरो होगा। अब इसके कुछ एग्जाम्पल्स की बात कर लेते हैं। एग्जाम्पल्स, तो फर्स्ट एग्जाम्पल इसका हम ले रहे हैं, first when we push hard against the wall, जब हम वॉल के अगेंस्ट पुश करेंगे तो देखो डिस्टेंस क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, है ना। बॉडी मूव ही नहीं करेगी, यानी वॉल मूव ही नहीं करेगी, डिस्टेंस जीरो, तो यहाँ से देखो डब्ल्यू भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि एस जीरो हो गया, एस जीरो पुट करेंगे डब्ल्यू भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ठीक है, सेकंड एग्जाम्पल हम ले सकते हैं, a weight lifter holding a 100 kilogram mass on his shoulders for 30 second. इसमें भी क्या होगा, work डन जीरो होगा, है ना। Work डन क्या होगा, then W is equals to क्या होगा, जीरो। उसने होल्ड कर रखा है, डिस्टेंस तो वो मूव कर ही नहीं रहा, तो इसमें भी एस क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। एस जीरो हो जाएगा तो work डन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ठीक है, एक एग्जाम्पल और इसका हम देखेंगे। A briefcase moves on a horizontal road, moves on a horizontal road Work done by gravity is zero. Work done by gravity is zero. देखो ये ब्रीफ केस है, ध्यान देना, मान लेते हैं कुछ इस टाइप का हमने ब्रीफ केस बनाया, इसमें हैंडल लगाया। अगर कोई पर्सन इसको लेके इस डायरेक्शन में जा रहा है तो वो डिस्टेंस तो देखो इधर मूव करेगा, लेकिन ग्रेविटी की वजह से, साफ साफ लिखा हुआ ग्रेविटी की वजह से, ग्रेविटी का वाला फोर्स कहाँ लगेगा, F equal to M G, नीचे की तरफ लगेगा। तो दोनों के बीच में एंगल कितना हो जाएगा, 90 डिग्री का हो जाएगा। तो W is equals to F S cos 90 degree हो जाएगा, और कॉस 90 पे क्या होगा, जीरो होगा। तो सो work डन क्या हो जाएगा, इस वाले केस में भी जीरो हो जाएगा।